सर, हम प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं, हम हमारे हक की जो मांग है उसको तरीके से सरकार तक पहुंचा रहे हैं। और आज बीसवां दिन है, 18 तारीख से लगातार हम यहाँ बैठे हैं। सरकार हमारी कड़ी तपस्या ले रही है, अब तो भगवान भी हमारी परीक्षा ले रहा है। दो दिन बारिश भी हुई, उस बारिश में भी हमने हमारा धरना स्थल जो था हम छोड़ के नहीं गए। तो सरकार ये जो भूल कर रही है कि ये लोग चले जाएंगे परेशान होकर के, तो वो अपने दिमाग से निकाल दे। हम यहाँ से तब तक नहीं उठेंगे जब तक हमारी आठ वैकेंसियों की जो जो मांगे हैं वो पूरी नहीं हो जाती। हमारी मांग सिर्फ यही है कि सात जो वैकेंसी हैं उनकी नियुक्ति दी जाए, आठवीं जो हमारी वैकेंसी है फार्मासिस्ट उसकी प्रोविजन लिस्ट निकाल कर के नियुक्ति दी जाए।
सर पिछले दिनों में यहाँ पर भाजपा के कई विधायक आपके पास आए थे,
अब तक भाजपा के छः विधायक यहाँ तक यहाँ पे पहुँच चुके हैं और आकर के वो यही उन्होंने उन, उनकी तरफ से यही कहना था कि आपकी मांगें जायज़ हैं। अगर आपके सरकार को कहूँगा कि सरकार के 115 विधायक हैं, उनमें से छः विधायक अगर ये कह रहे हैं कि आपकी जो मांगें हैं बिल्कुल जायज़ हैं और उनको हम विधानसभा में उठाएंगे, तो क्या ये जो बाकी की जो सरकार है, जो मुख्यमंत्री साहब हैं, आज हमारा डेलीगेशन हुआ, हमारे कुछ साथी थे, डेलीगेशन तो नहीं कहूँगा लेकिन जन सुनवाई में गए थे धौलपुर में, जहाँ पे आज सीएम साहब का दौरा था, सॉरी भरतपुर में, वहाँ पे भी सीएम साहब ने हमें सीरियस नहीं लिया। तो मैं सरकार से कहूँगा कि सरकार के छः अगर विधायक ये कह रहे हैं कि आपकी मांगें जायज़ हैं, तो अब हमें अगर कोई दूसरा भी रास्ता अपनाना पड़ेगा आप तक बात पहुंचाने के लिए, तो वो भी हम अपनाएंगे।
सर आपका 20 दिनों से शांतिपूर्वक प्रदर्शन चल रहा है, क्या आने वाले समय में आपकी मांगे नहीं मानी जाती उग्र आंदोलन?
सर, ऐसा अभी तक हमने प्लान बनाया नहीं है, सोचा नहीं है, लेकिन अगर सरकार जो तपस्या हमारी हमसे करवा रही है, जो हम पीड़ा में जो बैठे हैं आज दुख दर्द, यहाँ पे बहुत सारे भाई बहनें बैठी हैं जो अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर बैठी हैं, जो अपने घर को छोड़ के आई हैं, जो अपने घर में जवाब देना पड़ता है कि तुम बीस दिन वहाँ किस लिए बैठे हो, तो उसका जवाब ये संघर्ष समिति दिलवाएगी और सिपू वाले देंगे, सरकार देगी कि हाँ हमने ज्वाइनिंग दी है, तब तक हम यहाँ से नहीं उठेंगे। और अगर ये लोग नहीं देंगे तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन है, हमारे डंके की चोट के जो, जो हमारा वोट है उस वोट बैंक हम तभी खोलेंगे, आगे का पत्ता भी हम तभी खोलेंगे जब ये उचित समय पे हमारा निर्णय नहीं करेंगे। उसके बाद।
देखिए।
जा रही है। हम अहिंसात्मक तरीके से यहाँ पिछले बीस दिनों से बैठे हुए हैं। हमारे माता भाई बहन सभी यहाँ पर बैठे हुए हैं। गत 2022 में हमारी भर्ती सर्वप्रथम आई थी, जो 2023 में कैंसिल कर दी गई। फिर 2023 में पुनः वापस फॉर्म स्टार्ट हुए हमारे, जो <clears throat> 2023 में हुए। उसके बाद सितंबर में हमारी प्रोविजनल लिस्ट निकाल दी गई। उसके बाद से ये आचार संहिता लग गई और भर्ती हमारी अटक गई। और अब नई सरकार को आए हुए दो महीने के करीब हो चुके हैं और हमारी भर्ती पर किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं हो रही। यहाँ पर कई भाजपा के एमएलए आ चुके हैं, लेकिन वो बस यही कहते हैं कि हम, हम आपकी मांगे जो है जायज़ है। जब हमारी मांगे जायज़ है, हमारा तरीका जायज़ है, हम अहिंसात्मक रूप से बैठे हैं, तो हमारा काम क्यों नहीं हो रहा? क्यों सरकार हमारी नहीं सुन रही? हमें बस इसी चीज़ का जवाब चाहिए। हमें सरकार लिखित में दे दे तो हम कल यहाँ से उठ जाएं, लेकिन सरकार दे ही नहीं रही। हम मजबूरन यहाँ पर बैठे हुए हैं, हमें ज़रूरत है। हम जब सेलेक्ट हैं, हम कोई भी तरह का हमने हमारे यहाँ गलत ना तो डॉक्यूमेंटेशन है ना कुछ भी है। जिनके गलत हैं उनको बाहर किया जाए भर्ती से, जो हैं उनका तो किया जाए काम।
आज के चार पाँच दिन पहले सरकार की तरफ से एक डेलीगेशन का बुलावा आया था, जिसमें चिकित्सा मंत्री महोदय, एसएस मैडम सुब्रा सिंह, इधर से क्या नाम से स्वास्थ्य विभाग के डायरेक्टर सुरेश नवल जी, संजय सक्सेना जी और ओपी थाकन जी सिपो के डायरेक्टर सब मौजूद थे। इन्होंने हमें कंप्लीट आश्वासित किया था कि हम आपकी भर्ती को सुचारू रूप से चालू करके जल्दी नियुक्ति देंगे। लेकिन उसके बाद भी चिकित्सा मंत्री महोदय के नेतृत्व में मीटिंग्स हो चुकी है, उसमें हमारा डेलीगेशन नहीं था, वह उनकी सरकारी मीटिंग्स थी जो उन्होंने प्रस्तावित की थी। लेकिन अभी तक हमारे पास में किसी प्रकार का कोई प्रस्तावित लेटर इस धरना स्थल पे नहीं पहुंचा है और नहीं कोई ए, सरकार के पोर्टल पे आया है कि हमारी इस इस तरीके से भर्तियों को सुचारू करके नियुक्ति दी जाएगी। तो जब तक हमारे पास में किसी प्रकार का कोई नोट सीट या किसी प्रकार की कोई लिखित में आश्वासन नहीं पहुंचेगा, तब तक आठ कैडर के लिए यह धरना अविलंब जारी है और जारी रहेगा। चाहे लोकसभा चुनाव निकल जाए तब भी जारी रहेगा। हम तब तक डटे रहेंगे जब तक नियुक्ति नहीं मिलेगी।